ओम शांति। अव्यक्त बाप दादा के अव्यक्त मधुर महावाक्य की तारीख है 27 अक्टूबर 1975 और मुरली का हेडिंग है महादानी और वरदानी ही महारथी। विश्व कल्याणी और महावरदानी शिव बाबा महारथी बच्चों को देख बोले, ब्रह्मा बाप के समान क्या महारथी भी बाप समान सदा अपने को निमित्त मात्र अनुभव करते हैं? महारथियों की यह विशेषता है कि उनमें मैंपन का अभाव होगा। मैं निमित्त हूँ और सेवाधारी हूँ, यह नेचुरल स्वभाव होगा। स्वभाव बनाना नहीं पड़ता है। स्वभाववश संकल्प, बोल और कर्म स्वतः ही होता है। महारथियों के हर कर्तव्य में विश्व कल्याण की भावना स्पष्ट रूप से दिखाई देगी। उसका प्रैक्टिकल सबूत व प्रमाण हर बात में अन्य आत्माओं को आगे बढ़ाने के लिए पहले आपका पाठ पक्का होगा। पहले मैं नहीं, आप कहने से ही उस आत्मा के कल्याण के निमित्त बन जाएंगे। ऐसे महारथी जिनकी ऐसी श्रेष्ठ आत्मा है और ऐसा श्रेष्ठ स्वभाव हो, ऐसे ही बाप समान गाए जाते हैं। महारथी अर्थात महादानी अपने समय का, अपने सुख के साधनों का, अपने गुणों का और अपनी प्राप्त हुई सर्व शक्तियों का भी अन्य आत्माओं की उन्नति अर्थ दान करने वाला, उसको कहते हैं महादानी। ऐसे महादानी के संकल्प और बोल स्वतः ही वरदान के रूप में बन जाते हैं। जिस आत्मा के प्रति जो संकल्प करेंगे या जो बोल बोलेंगे वह उस आत्मा के प्रति वरदान हो जाएगा, क्योंकि महादानी अर्थात त्याग और तपस्या मूर्त। इसी कारण त्याग, तपस्या और महादान का प्रत्यक्ष फल उनका संकल्प वरदान रूप हो जाता है। इसीलिए महारथी की महिमा महादानी और वरदानी गाई हुई है। ऐसे महारथी महारथियों का संगठन लाइट हाउस और माइट हाउस का काम करेगा। ऐसी तैयारी हो रही है ना? ऐसा संगठन तैयार होना अर्थात जय जयकार होना और फिर हाहाकार होना, यह दृश्य भी वंडरफुल होगा। एक तरफ अति हाहाकार और दूसरी तरफ फिर जय जयकार। अच्छा, मुरली का मुख्य सार एक, महारथी की यह विशेषता है कि उसमें मैंपन का अभाव होगा। और दूसरा, महारथी के हर कर्तव्य में विश्व कल्याण की भावना स्पष्ट रूप से दिखाई देगी। अच्छा, ओम शांति।